नमस्कार साथियों, UpscMaster में आपका स्वागत है। मित्रों, भारतीय संविधान दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का धर्म ग्रंथ है और इसी धर्म ग्रंथ से संचालित होता है भारत का लोकतंत्र। संविधान में जहां देश के नीति नियंताओं को देश के संचालन के लिए दिशा निर्देश दिए गए हैं, वहीं देश की जनता को उसके चहुमुखी विकास के लिए मौलिक अधिकार भी प्रदान किए गए हैं, जिनकी चर्चा संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक की गई है। इसमें अनुच्छेद 15 काफी महत्वपूर्ण है, जिसमें समानता के अधिकार की बात कही गई है। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे अनुच्छेद 15 की और जानेंगे हर लिहाज से इस अनुच्छेद का मकसद और महत्व। मेरा नाम है मनोज तोषीयान और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Facebook, Instagram और ट्विटर पर भी, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। मित्रों, इससे पिछली वीडियो में हमने चर्चा की अनुच्छेद 14 की, जहां समता के अधिकार पर हमने चर्चा की। तो अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 15 और अनुच्छेद 16, ये तीनों अनुच्छेद एक दूसरे के पूरक हैं। अर्थात इन अनुच्छेद जो है, ये अनुच्छेद एक दूसरे को पूर्ण करते हैं। जहां अनुच्छेद 14 समानता की बात करता है व्यक्तियों की, व्यक्तियों से यहां तात्पर्य है कि उसमें नागरिक भी हैं और उसमें गैर नागरिक भी हैं। वहीं अनुच्छेद 15 बात करता है केवल नागरिकों के अधिकारों की। अर्थात अनुच्छेद 15 अनुच्छेद 14 में दिए गए जो समता के अधिकार हैं उसको एक विशिष्ट क्षेत्र में लागू करता है और यह प्रावधान करता है कि राज्य धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्मस्थान के आधार पर नागरिकों में किसी प्रकार का कोई विभेद नहीं करेगा। अर्थात जो अनुच्छेद 15 है वह स्टेट पर ओब्लिगेशन करता है कि वह इन पांच ग्राउंड पर, वो पांच ग्राउंड कौन से हैं? Religion, race, caste, sex and place of birth, जन्म स्थान, इनके आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा नागरिकों के मध्य। ये जो अनुच्छेद है इसको पांच भागों में बांटा गया है, अनुच्छेद 15 का 1 और अनुच्छेद 15 का 2, इसमें मूल प्रावधान है अनुच्छेद के, अनुच्छेद 15 के 3, अनुच्छेद 15 के 4, अनुच्छेद 15 के 5 और अनुच्छेद 15 के 6 में इन दो मूल प्रावधानों के दिए गए हैं अपवाद।
जिन पर अब हम चर्चा करेंगे एक के बाद एक करके। देखिए, अनुच्छेद 15 का एक, अनुच्छेद 15 का एक क्या कहता है कि राज्य केवल, केवल शब्द विशेष महत्व का है। मैंने पीछे भी चर्चा की है कि भारतीय संविधान का अध्ययन करते समय हमें शब्दावली पर विशेष ध्यान देना है। राज्य केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्मस्थान या इनमें से किसी के आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा। विभेद नहीं करेगा किसमें? नागरिकों में कोई विभेद नहीं करेगा। मित्रों, अनुच्छेद 14 मैंने पीछे भी चर्चा की है, जहां बात करता है व्यक्तियों की, अर्थात उस व्यक्ति में कौन है, वो सिटीजन भी है और नॉन सिटीजन भी है। वहीं अनुच्छेद 15 ये बात करता है केवल और केवल सिटीजन की, अर्थात राज्य विभेद नहीं कर सकता है या विभेद नहीं करेगा इन पांच ग्राउंड को आधार बनाते हुए। सर्वोच्च न्यायालय ने तो यहां तक स्पष्ट किया है कि यदि कोई विभेद किया गया है और वह अनुच्छेद 15 और 16 के आधार पर असंगत है तो अनुच्छेद 14 के आधार पर युक्तियुक्त वर्गीकरण कहकर हम उसे वैध नहीं ठहरा सकते हैं। अर्थात 15-16 के आधार पर यदि कोई वध अवैध है, कोई विभेद, तो वह जो है अनुच्छेद 14 के आधार पर भी अवैध ही है। इस अनुच्छेद में चर्चा की गई है कि राज्य केवल इन पांच आधारों पर विभेद नहीं करेगा, अर्थात केवल शब्द विशेष महत्व का है। इसका अर्थ है कि विभेद केवल उपयुक्त आधारों पर ही वर्जित है। इन पांच के अलावा यदि कोई भी आधार बनता है विभेद का तो वह इस अनुच्छेद का उल्लंघन या नहीं माना जाएगा। जैसे इस अनुच्छेद में उल्लेख मिलता है कि जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं करेगा, परंतु यदि विभेद हो जाए निवास स्थान के आधार पर तो वह असंवैधानिक नहीं होगा। जैसे ग्रुप सी की वैकेंसीज निकलती है स्टेट में, तो वहां जो राज्य है वो मांगता है कि निवास स्थान जो है वो उत्तराखंड या मध्य प्रदेश या झारखंड या फला स्टेट का ही होना अनिवार्य है। तो यदि ऐसा करता है राज्य तो वह जो है अनुच्छेद 15 के एक का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। दूसरा क्या है इसका कि यदि विभेद जो है इस प्रकार का है, किस प्रकार का कि उपयुक्त जो वर्णित सूची है, अर्थात पांच आधार तो हैं प्लस कोई अन्य है, तो यदि विभेद इस आधार पर भी है तो उसे भी असंवैधानिक नहीं माना जाएगा। जैसे कि महिलाओं को जो मातृत्व अवकाश या मैटरनिटी लीव दी जाती है वह केवल उनके सेक्स या लिंग तक ही सीमित नहीं है, उनके बायोलॉजिकल डिफरेंस को भी इसमें आधार बनाया गया है, इसलिए यह भी असंवैधानिक नहीं है। मुझे आशा है कि आपको ये समझ आ गया होगा।
अनुच्छेद 15 का दो। देखिए, अनुच्छेद 15 का दो जो है वो राज्य के साथ साथ, राज्य वही जो अनुच्छेद 12 में परिभाषित है, प्राइवेट व्यक्तियों को भी यह आदेश देता है कि कोई भी नागरिक केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्मस्थान अर्थात वही पांच आधार जो अनुच्छेद 15 के एक में है या इनमें से किसी के आधार पर क या एक दुकानों, सार्वजनिक भोजनालयों, होटलों और सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों में प्रवेश या पूर्णतः या अंशतः राज्य निधि से पोषित अथवा साधारण जनता के प्रयोग के लिए समर्पित कुओं, तालाबों, सार्वजनिक समागमों के स्थानों के उपयोग के संबंध में किसी भी निर्योग्यता अर्थात डिसेबिलिटी के अधीन नहीं होगा। देखिए, इसमें क्या है कि जो अनुच्छेद 15 का दो है वह जो संविधान निर्माता थे उन संविधान निर्माताओं ने जो समानता का स्वप्न देखा था उस स्वप्न को साकार करने का ही एक साक्षात उदाहरण है। क्यों? क्योंकि भारतीय समाज में प्राचीन काल से ही छुआछूत की भावनाएं विद्यमान थी और यदि छुआछूत बाकायदा बनी रहे तो फिर समानता कैसी? तो अनुच्छेद 15 के दो में ये प्रोविजन किए गए कि इनके आधार पर किसी भी व्यक्ति को अर्थात धर्म के, जाति के, लिंग के, जन्मस्थान के आधार पर जो सामान्य प्रयोग के जो साधन हैं वहां जाने से किसी को नहीं रोका जाएगा, ताकि लोगों में समानता कायम रहे, समानता बनी रहे और जो उन्होंने स्वप्न देखा है समानता का, भारत, भारत की समानता का, वो जो है साकार रूप प्राप्त कर सके। इसका एक अपवाद भी है कि हम ये कह सकते हैं या अनुच्छेद ये कहता है कि यदि इस प्रकार की कोई संपत्ति है जो पूर्णतः या अंशतः राज्य निधि से पोषित है तो वही ये कानून या वही ये अनुच्छेद प्रभावी होता है। कोई निजी प्रॉपर्टी है या निजी संपत्ति है वहां यह जो अनुच्छेद है वो प्रभावी नहीं होता। जैसे कोई कुआं है, कुआं कोई पर्सनल है, निजी संपत्ति है, तो वहां हम ये नहीं कर सकते हैं कि इन पांच के आधार को मानते हुए हम उसे जो है उपयोग में लाएंगे। उपयोग में केवल कौन लाएगा? जो इस, जिसका ये है, जिसकी निजी संपत्ति है। यदि पूर्णतः या अंशतः है राज्य निधि से पोषित है तो वहां ये प्रभावी होता है। नेक्स्ट, अनुच्छेद पंद्रह का तीन, अनुच्छेद पंद्रह का तीन, अनुच्छेद पंद्रह के एक एवं अनुच्छेद पंद्रह के दो का अपवाद है। इसमें क्या प्रावधान किया गया है कि अनुच्छेद पंद्रह में कही गई कोई बात राज्य को महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष प्रावधान करने से नहीं रोकेगी। अर्थात राज्य, राज्य जो है वह महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष प्रावधान कर सकता है और ऐसा अनुच्छेद 15 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। इसके संबंध में आप जो है प्रोविजंस देख सकते हैं, वो कुछ इस प्रकार के हैं। जो भारतीय संविधान के नीति निर्देशक तत्व हैं, वहां भी महिलाओं और बच्चों के लिए कुछ विशेष प्रावधान किए गए हैं। वो किस प्रकार हैं? जैसे अनुच्छेद 42 में महिलाओं को विशेष प्रसूति अवकाश देने की बात कही गई है। अनुच्छेद 45 में 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों की देखरेख और उन्हें शिक्षा देने के प्रावधान भी किए गए हैं। और अनुच्छेद 39 के विभिन्न खंडों में महिलाओं और बच्चों के अधिकारों के प्रति संरक्षण की भावना दिखाई गई है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि महिलाएं और बच्चे आसानी से वंचना का शिकार हो जाते हैं। अनुच्छेद 15 के 3 को ध्यान में रखते हुए सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय ने कई महत्वपूर्ण फैसले भी दिए हैं जो इस प्रकार हैं। देखिए, सबसे पहला फैसला, मतलब जो कुछ महत्वपूर्ण फैसले उसमें क्या है कि अनुच्छेद 42 के अनुसार महिलाओं को विशेष प्रसूति अवकाश की सुविधा देना न्यायसंगत है और इसे अनुच्छेद 15 के 1 का अतिक्रमण नहीं माना जाता। क्यों? वहां पीछे भी चर्चा हो चुकी है कि यह विभेद केवल लिंग के आधार पर नहीं है, बायोलॉजिकल डिफरेंस या शारीरिक संरचना के आधार पर भी है। अर्थात आधार यहां उन पांच में प्लस एक है कि लिंग प्लस अदर है, वो है शारीरिक संरचना। इसके अलावा राज्य को अधिकार है कि वह ऐसी शिक्षण संस्थाओं की स्थापना कर सकता है जो महिलाओं के लिए समर्पित हो। आप देख लीजिए कि जो जिले बने हुए हैं, डिस्ट्रिक्ट हैं, मैक्सिमम वहां जो है एक एक दो दो स्कूल केवल फीमेल के लिए है, महिला इंटर कॉलेज है, तमाम तरह के हैं। इसके अलावा शिक्षण संस्थाओं में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित भी कर सकता है। आप ये देखिए 2018-19 तक आईआईटी में भी 8% रिजर्वेशन सीट थी फीमेल की, अब जो है 14% कर दी गई है। तो इस प्रकार के प्रोविजन कर सकता है, अनुच्छेद 15 का उल्लंघन नहीं माना जा सकता है। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण फैसला क्या है कि राज्य को सरकारी नौकरी के मामले में उम्मीदवारों के समान रूप से अर्ह होने की स्थिति में महिलाओं को प्राथमिकता या वरीयता देने का अधिकार है और इस प्राथमिकता को राज्य की सकारात्मक कार्यवाही माना जाएगा, अफर्मेटिव एक्शन माना जाएगा, न कि रिजर्वेशन। अर्थात कोई सीट है और इस सीट के लिए एक्स क्वालिफिकेशन है और ये एक्स क्वालिफिकेशन मेल के पास भी है और फीमेल के पास भी है, तो यदि राज्य जो है फीमेल को इस सीट दे देता है तो इसे अनुच्छेद 15 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा, इसे रिजर्वेशन नहीं माना जाएगा, इसे जो है सकारात्मक कार्रवाई या अफर्मेटिव एक्शन माना जाएगा, न कि आरक्षण। 1990 में संसद ने जो है राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 पारित किया है, जिसके तहत राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन कर दिया गया है, जो महिला अधिकारों के संबंध में आवाज को बुलंद करता है। इसकी स्थापना के संबंधित जो, जो शक्तियां हैं या जो प्रावधान हैं वो कहीं ना कहीं अनुच्छेद 15 में ही निहित है।
अनुच्छेद 15 का चार। अनुच्छेद 15 का चार जो है वह मूल संविधान में नहीं था, इसे प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा जोड़ा गया। इसमें क्या प्रावधान किया गया कि राज्य जो अनुच्छेद 12 में परिभाषित है, सामाजिक तथा शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हुए वर्गों, अनुसूचित जातियों और जनजातियों की उन्नति के लिए विशेष प्रावधान कर सकेगा और ऐसा करना अनुच्छेद 15 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। अर्थात राज्य जो है एससी, एसटी, ओबीसी को जो है उनकी उन्नति के लिए, अर्थात उनको जो है रिजर्वेशन देने के लिए, दाखिले में रिजर्वेशन देने के लिए प्रोविजन कर सकेगा और ऐसा प्रोविजन जो है उल्लंघन नहीं माना जाएगा अनुच्छेद 15 के एक का या फिर अनुच्छेद 15 के दो का। यह ये जो संविधान संशोधन आया वो क्यों आया, इसके पीछे एक कारण है। जो मद्रास सरकार थी, मद्रास सरकार ने उन्नीस सौ इक्यावन में ये किया कि उसने वहां कुछ जाति को रिजर्वेशन दे दिया। वहां के जो इंजीनियरिंग कॉलेज थे और मेडिकल कॉलेज थे, यहां पर रिजर्वेशन दे दिया। इस रिजर्वेशन को चुनौती दे दी और एक मामला उभर कर सामने आया, मद्रास राज्य बनाम चंपकम उन्नीस सौ इक्यावन। मद्रास राज्य बनाम चंपकम उन्नीस सौ इक्यावन, इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने यह डिसीजन दिया कि जो जाति के आधार पर मद्रास सरकार रिजर्वेशन दे रही है, जो अनुच्छेद 15 के एक का सरासर उल्लंघन है। मद्रास सरकार ने यह भी तर्क दिया कि अनुच्छेद 46 में जो है यह कहा गया है कि राज्य जनता के कमजोर वर्गों के शिक्षा संबंधी अधिकारों के हितों की रक्षा कर सकता है और उनकी अभिवृद्धि का प्रयास कर सकता है। मद्रास सरकार ने अनुच्छेद 46 को आधार बनाया था, परंतु सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि नीति निर्देशक तत्व मौलिक अधिकारों पर हावी नहीं हो सकते हैं। उन्होंने ये कहा था कि चाहे भले ही ये अनुच्छेद वर्णित है संविधान में कि राज्य जो है कमजोर वर्गों के शिक्षा संबंधी हितों की सुरक्षा कर सकता है और उनकी एजुकेशन को प्रमोट कर सकता है, परंतु आप आधार बना रहे हैं जाति को और जाति का खंडन करता है अनुच्छेद 15 का एक। इसी निर्णय के प्रभाव को समाप्त करने के लिए प्रथम संविधान संशोधन जब पारित हुआ उन्नीस सौ इक्यावन तो उसमें अनुच्छेद 15 का चार जोड़ा गया और राज्य को यह शक्ति प्रदान की गई कि जो सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हुए वर्ग हैं, ओबीसी कैटेगरी है, अनुसूचित जाति या जनजाति है, उनकी उन्नति के लिए राज्य प्रयास कर सकेगा, प्रावधान कर सकेगा और ऐसा प्रयास या प्रावधान अनुच्छेद 15 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा।
अनुच्छेद 15 का 5 यह भी मूल संविधान में नहीं था। इसे तिरानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम 2005 के द्वारा संविधान में जोड़ा गया। यह राज्य को अधिकार देता है कि वह अल्पसंख्यक वर्गों की शिक्षा संस्थाओं को छोड़कर, जो माइनॉरिटीज इंस्टीट्यूशन है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, उनको छोड़कर अन्य सभी सरकारी या निजी शिक्षण संस्थाओं में, चाहे वे सहायता प्राप्त हों अथवा ना हो, एडिड हो अथवा एडिड ना हो, अनुसूचित जातियों, जनजातियों और अन्य पिछड़े वर्गों के अभ्यर्थियों को दाखिले में आरक्षण दे सकता है और यह अनुच्छेद 15 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। इसके पीछे भी कारण है। वो कारण क्या है कि जो सरकारी शिक्षण संस्था में एससी और एसटीओ के लिए साढ़े बाईस परसेंट का आरक्षण पॉलिसी लागू था। वो किस प्रकार का कि एससी को जो रिजर्वेशन था वो पंद्रह परसेंट और एसटी को जो रिजर्वेशन था वो था साढ़े सात परसेंट। सरकार ये चाहती थी कि जो मंडल आयोग के बाद जो 27 परसेंट रिजर्वेशन मिला है ओबीसी को नौकरियों में, लोक नियोजन में, उसको दाखिले में भी मिलना चाहिए। पर जिसके प्रभाव पड़ने थे क्या कि 27 परसेंट आरक्षण यदि सब जगह दें तो आईआईटी आईआईएम जैसे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं उनकी जो क्वालिटी है उसमें भी कमी आ सकती थी। और दूसरा ये भी था, ये विवाद भी था कि भाई जब ये रिजर्वेशन दिया जा रहा है तो क्या निजी संस्थाओं में ये बाध्यकारी किया जाना चाहिए अथवा नहीं। हालांकि कुछ राज्य सरकारों ने निजी शिक्षा संस्थाओं पर आरक्षण की व्यवस्था थोपने का प्रयास कर भी दिया था, परंतु सर्वोच्च न्यायालय ने इसी दौरान लगभग तीन ऐसे मामले चर्चा में रहे कि इस प्रकार के निर्णयों को अवैध घोषित कर दिया था। वो मामले क्या थे? एम ए पाई फाउंडेशन बनाम कर्नाटक राज्य 2002, इस्लामिक एकेडमी बनाम कर्नाटक राज्य 2003, पी ए इनामदार बनाम महाराष्ट्र राज्य 2005। इन मामलों में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्धारित कर दिया कि राज्य जो है वो गैर सहायता प्राप्त व्यावसायिक शिक्षा संस्थाओं में आरक्षण की व्यवस्था नहीं कर सकता है, क्योंकि व्यावसायिक अधिकार है अनुच्छेद 19 के एक के जी के तहत। यह भी अपने आप में मौलिक अधिकार है, कोई भी व्यापार या वृत्ति अपनाने की स्वतंत्रता यहां कर दी गई है कि जब यह स्वतंत्रता कर दी गई है तो आप इसका हनन कैसे कर सकते हैं, तो आप जो है रिजर्वेशन दे ही नहीं सकते हैं गैर सहायता प्राप्त व्यावसायिक शिक्षा संस्थाओं में। इन तीनों निर्णयों के प्रभावों को दूर करने के लिए ही जो तत्कालीन शिक्षा मंत्री थे श्री अर्जुन सिंह, उन्होंने जो है 93वां संविधान संशोधन अधिनियम जो है वो लाया। अब इसी अधिनियम को प्रभाव देने के लिए केंद्रीय शिक्षा संस्था प्रवेश में आरक्षण अधिनियम 2006 पारित किया। इसके तहत जो है, जो ओबीसी है उनको दाखिले में भी आरक्षण की व्यवस्था प्रदान कर दी गई। इस अधिनियम को अशोक कुमार ठाकुर बनाम भारत संघ 2008 के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वसम्मति से संवैधानिक घोषित कर दिया, परंतु यह प्रश्न फिर से अनुत्तरित छोड़ दिया कि जो प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं, गैर सहायता प्राप्त शिक्षा संस्था है, वहां यह अधिनियम लागू होगा अथवा नहीं होगा। साथ ही सर्वोच्च न्यायालय ने यहां शर्त लगा दी ओबीसी के लिए क्रीमी लेयर की कि उसको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। साथ ही यह भी कहा कि प्रत्येक पांच वर्ष पश्चात इस कानून का मूल्यांकन करना होगा और साथ ही यह भी कहा कि जो पिछड़े वर्गों का निर्धारण है वो केंद्र सरकार उन्नीस सौ तिरानवे में जारी किए गए ऑफिस मेमोरेंडम के आधार पर करेगी। इसी दौरान का एक मामला अभी चर्चाओं में है, निजी स्कूलों की सोसाइटी बनाम सॉरी निजी स्कूलों की सोसाइटी राजस्थान बनाम भारत संघ 2013। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने तीन महत्वपूर्ण डिसीजन दिए। वो क्या थे कि शिक्षा को विशुद्ध रूप से व्यावसायिक उद्यम के रूप में स्वीकार नहीं किया जा सकता है, कि शिक्षा अनुच्छेद 21 के ए के तहत राज्य पर दायित्व है और जो राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 है वो संस्था केंद्रित अधिनियम की अपेक्षा एक बाल केंद्रित अधिनियम है, इसलिए निजी शिक्षा संस्थाओं में भी शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के तहत 25% रिजर्वेशन दिया जा सकता है, ये वैध है। मोस्ट इंपोर्टेंट है अनुच्छेद 15 का 6, यह भी मूल संविधान में नहीं था, इसे 103वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा भारतीय संविधान में जोड़ा गया। इसके दो क्लोज हैं, अनुच्छेद 15 के 6 का ए और अनुच्छेद 15 के 6 का बी। इस पर एक अलग से वीडियो बनाएंगे, संवैधानिक है या नहीं है, क्या ऐसी स्थितियां रही कि इस प्रकार के जो संविधान संशोधन अधिनियम है मोदी सरकार द्वारा लाया गया है। देखिए, इस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुच्छेद 15 में भी क्लोज जोड़ा गया है, अनुच्छेद 16 में भी। अनुच्छेद 15 में दाखिले में रिजर्वेशन दिया गया है तो अनुच्छेद 16 में रिजर्वेशन दिया गया है नौकरियों में। अनुच्छेद 15 के 6 का ए ये कहता है कि राज्य इसी अनुच्छेद के क्लॉज 4 और 5 में वर्णित वर्गों से इतर, अर्थात एससी, एसटी, ओबीसी, इनसे अलग आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए कोई विशेष प्रावधान कर सकेगा। अब बचा कौन? जनरल, और यदि वो इकोनॉमिक रूप से कमजोर है तो इनके लिए विशेष प्रावधान कर सकेगा। ये कहता है क्या? अनुच्छेद 15 के 6 का 1। अनुच्छेद 15 के 6 का 2 क्या है कि ऐसे वर्गों को शिक्षा संस्थाओं में कुल सीटों का अधिकतम 10% आरक्षण दिया जा सकेगा। ये 10% आरक्षण एससी, एसटी, ओबीसी को दिए गए आरक्षण से अलग होगा। अर्थात जो अब तक उनचास परसेंट आरक्षण था कुल, अब 10 और हो गया तो मैक्सिमम कितना परसेंट आरक्षण हो गया? उनसठ परसेंट। बशर्ते इसका एक अपवाद भी है कि यह आरक्षण नहीं जा, दिया जा सकेगा अनुच्छेद 30 के एक में वर्णित अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थाओं में। मुझे आशा है कि ये जो अनुच्छेद 15 है इसके मूल प्रावधान आपको ढंग से समझ आ गए होंगे। इस अनुच्छेद को बेहतर बनाने के लिए कुछ कानून भी बनाए गए हैं, जैसे सबसे पहला कानून है नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, the protection of civil rights act 1955। ये जो अधिनियम था ये पारित किया गया था सबसे पहले अस्पृश्यता अधिनियम 1955 के नाम से, और यह प्रभावी हुआ था 1 जून 1955 से। अप्रैल 1965 में इस अधिनियम पर सुझाव देने के लिए इलाया पेरुमल समिति का गठन किया गया और इसी के सुझाव पर 1976 में इस अधिनियम में संशोधन किए गए और इसी के सुझाव पर इस अधिनियम का नाम बदलकर नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 कर दिया गया। यह संशोधित अधिनियम 19 नवंबर 1976 से प्रभावित है और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 17 के जो अस्पृश्यता उन्मूलन संबंधी प्रावधान है उनके अनुरूप भी है। देखिए, यदि समाज में अस्पृश्यता रहेगी तो समानता का जो स्वप्न है वो कभी साकार ही नहीं हो पाएगा। तो इस प्रकार का ये प्रोविजन किया गया अनुच्छेद 15 में भी कि समानता स्थापित करने के राज्य द्वारा प्रयास लगातार इस प्रकार के हैं। नेक्स्ट है अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989, S C S T act के नाम से भी आप इसको जानते होंगे। बहुत ही मजबूत कानून है और एस सी एस टी के लोगों के प्रति होने वाले अन्यायों पर अंकुश लगाने वाला सबसे प्रभावी जो कानून है वर्तमान समय में वो यही है। इस, इसे जो है इसमें संशोधन कर दिए गए हैं 2015 से, जो 26 जनवरी 2016 से लागू हैं और अभी कुछ वर्षों पहले काफी चर्चाओं में भी रहा है। अनुच्छेद 15 को प्रभावी बनाने के लिए एक कानून है हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956, हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956। इसमें क्या है कि जब किसी हिंदू व्यक्ति की मृत्यु बिना किसी वसीयत के हो जाती है तो उसकी संपत्ति को उसके वारिसों में कानूनी रूप से किस प्रकार बांटा जाए, इस प्रकार के प्रोविजन किए गए हैं यहीं पर। अधिनियम में मृतकों के उत्तराधिकारियों को अलग अलग श्रेणी में बांटा गया है और उनको किस किस प्रकार से हिस्से मिलने हैं ये भी बताया गया है। इस कानून में जो बताया गया है कि जो हिंदू, बौद्ध, जैन या सिख है या ऐसा कोई व्यक्ति है जिसमें या जिसने यह धर्म स्वीकार कर लिया है तो यह कानून जो है उसी पर लागू होगा। 2005 में इस कानून में संशोधन कर दिए गए हैं और संपत्ति के मामलों में पुत्र बराबर पुत्री को भी स्वीकार कर लिया गया है, अर्थात पुत्रियों को भी बराबर का अधिकार देने की बात कर दी गई है। अनुच्छेद 15 को प्रभावी बनाने के लिए ही मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 पारित किया गया है। यह जो है, यह अधिनियम जो है मातृत्व के समय महिलाओं के रोजगार की रक्षा करता है और मातृत्व लाभ का हकदार भी बनाता है, अर्थात वो अपने बच्चे की देखभाल भी कर सकती हैं और काम पर जो है अनुपस्थित भी रह सकती हैं और पूरा पेमेंट ले सकती हैं।
यह अधिनियम लागू होता है ऐसे संस्थाओं पर जहां 10 या उससे ज़्यादा व्यक्ति काम करते हैं। 2017 में इस अधिनियम में संशोधन कर दिया गया है और यह प्रावधान कर दिया गया कि जो शुरुआती दो बच्चे हैं वहीं यह लाभ मिलेगा। जो पहले 12 सप्ताह का मिलता था अब ये 26 सप्ताह का मिलेगा। और दो से ज़्यादा बच्चे हैं, मतलब स्टार्टिंग के दो जो है वहाँ तो 26 सप्ताह का मिलेगा और इनके बाद जो है ये सुविधा रहेगी 12 सप्ताह की। इसके अलावा इसी को प्रभावी बनाने के लिए कार्यस्थल पर महिला यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम 2013 भी पारित किया गया है। ये जो है ये अधिनियम को या भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14, 15 व 21 को सशक्त करता है और इस अधिनियम के लागू हो जाने के पश्चात विभिन्न जो जो, जो व्यावसायिक स्थल है वहां महिलाओं की भागीदारी पर दूरगामी सकारात्मक प्रभाव भी पड़ा है। महिलाएं आर्थिक रूप से सशक्त बन रही हैं, जब वो अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रही हैं तो जा भी रही हैं। यह कानून समय के अनुकूल है और कार्यस्थल पर जो होने वाले यौन उत्पीड़न है उनसे निपटने में उचित सहायता करता है। इसके अलावा दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 ये भी पारित कर दिया गया है। इस अधिनियम के तहत जो दिव्यांगजन है उनके अधिकारों को जो है उनके अधिकारों की रक्षा के लिए विशेष प्रावधान कर दिए गए हैं। इन प्रावधानों में जो है सेवाओं में आरक्षण बढ़ाना, अधिनियम के तहत दिव्यांगता की अतिरिक्त सॉरी इस अधिनियम में जो है के ये प्रोविजन किए गए हैं कि किस प्रकार जो है जो सर्विसेज है वहाँ इनका रिजर्वेशन बढ़ाया जाएगा और साथ ही जो है चौदह सीरीज में या श्रेणियों में बांट दिया गया है दिव्यांगों को। और यह जो अनुरूप है यह है संयुक्त राष्ट्र समझौते के और जिस पर हस्ताक्षर कर दिए गए हैं भारत के द्वारा, और ये जो समझौता है ये रहा है 2007 में। इसके अलावा मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम 2017, मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017, ये भी अनुच्छेद 15 को प्रभावी बनाने के लिए सरकार द्वारा उठाया गया कदम है। यह अधिनियम मानसिक स्वास्थ्य के इलाज के तरीकों को बदलने का प्रयास करता है और यह सुनिश्चित करता है कि हमारा कानून दिव्यांग व्यक्तियों के अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के अनुरूप हो। यह अधिनियम काफी व्यापक है। इसका उद्देश्य मानसिक रूप से बीमार लोगों को मानसिक स्वास्थ्य देखभाल और सेवाएं मुहैया कराना है। मुझे आशा है कि पूरा वीडियो आपको ढंग से समझ आ गया होगा, परंतु फिर भी यदि आपके कोई भी प्रश्न है, सलाह या सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। और जिस संविधान की बात हम कर रहे थे अपने प्यारे भारत की, तो कहिए जोर से जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत। Thanks for watching.